क्या आपको साइन 480 डिग्रीज की वैल्यू पता है? क्या आप जानते हैं कि tan माइनस थर्टी डिग्री की वैल्यू क्या होती है? क्या आप ये जानते हैं कि Cos 150 की value minus root three by two होती है? क्या आपको साइन पाई बाई टू की वैल्यू पता है कि वन होती है? या आपको ये बात पता है कि cos theta equals to x coordinate होता है? अगर ये सारे सवाल सुनकर आपके माइंड में एक बात आ रही है कि ऐसा कब से होने लगा, साइन 480 सबसे बड़ा एंगल तो 360 का होता है, 480 का एंगल कहां से आने लगा? tan minus one thirty को देखकर ये सोच रहे हैं आप कि एंगल नेगेटिव कब से होने लगा? Cos 150 मतलब किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वैल्यू नेगेटिव कब से आने लगी? और साइन पाई बाई टू जो है वन, क्या ये क्या है? यहाँ पर पाई बाई टू क्या है? क्योंकि हमें तो पता है कि साइन 90 की वैल्यू वन होती है और cos theta equals to x coordinate, ये क्या बात है? अगर आपके माइंड में ये सभी सवाल आ रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। Welcome है आपका इलेवेंथ क्लास की ट्रिग्नोमेट्री में। इलेवेंथ क्लास की ट्रिग्नोमेट्री आप खुद ही देख सकते हैं कि टेंथ क्लास से बिल्कुल अलग है। जिन्होंने पढ़ी उनको भी अलग लगती है और जिन्होंने अभी ट्रिग्नोमेट्री पढ़ना शुरू नहीं किया है उनके लिए भी ट्रिग्नोमेट्री अलग है। इलेवेंथ क्लास वाले बच्चे सोचते हैं कि कुछ टाइम हम ट्रिग्नोमेट्री से दूर क्या रहें, टेंथ से इलेवेंथ में आकर ट्रिग्नोमेट्री तो बिल्कुल ही बदल गई। तो आज मैं आपको इलेवेंथ क्लास की ट्रिग्नोमेट्री कराने वाला हूँ। टॉपिक का नाम है Trigonometric Functions. आज की वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आप इन फ्यूचर आने वाली वीडियोस को मिस ना करें। देखिए सीधा चलते हैं यहाँ पर 480 डिग्रीज पर। हम बात करते हैं कि यहाँ से कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में आने वाला एंगल 480 डिग्रीज का कैसे हो सकता है। हमारे पास यहाँ पर लास्ट ईयर क्या होता था, एक्यूट एंगल्स होते थे। एक्यूट एंगल्स के लिए हमने एक स्टैंडर्ड एंगल टेबल भी याद की थी जिसमें हम स्टैंडर्ड एंगल्स की वैल्यू याद रखते थे आ, कुछ स्पेसिफिक एंगल्स पर। एंगल क्या थे? 0, 30, 45, 60 और 90। यानी कि हम सिर्फ यही एंगल जानते थे कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में यही एंगल्स डल सकते हैं। लेकिन इस बार आप देख पा रहे हो यहाँ से आपका एक एंगल आया 480 डिग्रीज, जो कि आपको अभी तक शायद नहीं पता होगा कि 480 डिग्री एंगल क्या होता है और एंगल नेगेटिव कैसे होता है। देखिए यहाँ पर Angle Measurement का जो सिस्टम होगा वो टेंथ क्लास से डिफरेंट होगा। सबसे पहली बात तो आपको यहाँ पे ये याद रखनी है कि हम हर एक एंगल की मेजरमेंट पॉजिटिव एक्स एक्सिस से स्टार्ट करेंगे। हम यानी कि एक्स वाई कोऑर्डिनेट के हिसाब से ट्रिग्नोमेट्री पढ़ेंगे अब, और हम हर एक एंगल जो है उसके लिए initial arm x positive x axis को मानकर चलेंगे। मतलब हर एक एंगल यहाँ से मेजर होना शुरू होगा। ये मैं आपको पहले बता चुका हूं, पहले एक वीडियो में। हाँ, मैं आपको ये बता देता हूं कि एक वीडियो में पहले यहाँ पे ला चुका हूं जिसमें मैंने एंगल की कन्वर्जन मतलब रेडियन मेजर भी डिस्कस किया है। रेडियन मेजर क्या होता है, कैसे हम डिग्री मेजर और रेडियन मेजर में कन्वर्ट करते हैं और एंगल नेगेटिव कैसे होता है। एंगल नेगेटिव क्या होता है ये तो मैं अभी भी बताने वाला हूं, लेकिन अगर आप वो पूरी वीडियो देखना चाहते हैं, बहुत अच्छी नॉलेजेबल वीडियो है, उसका मैं लिंक आई बटन में डाल दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको ये बता देता हूँ कि हर एक एंगल हम पॉजिटिव एक्स एक्सिस से मेजर करने वाले हैं, इसको इनिशियल आर्म बनाएंगे।
और आपको ये बात पता होगी और नहीं पता तो मैं बता देता हूँ कि Anti-clockwise डायरेक्शन है जो, Anti-clockwise मतलब घड़ी की सुइयों की विपरीत दिशा में, उल्टी डायरेक्शन में घूम रहे हैं। तो ये जो Anti-clockwise डायरेक्शन है Angle Measurement की, ये पॉजिटिव होती है, और जो Clock-wise डायरेक्शन होती है मेजरमेंट की, ये नेगेटिव मानी जाती है। तो अब सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊं माइनस थर्टी डिग्री एंगल क्या होगा, तो आप इसको इनिशियल आर्म मान के नीचे की तरफ यहाँ पे अगर 30 डिग्री का एंगल बना देते हो तो ये वाला एंगल आपका माइनस थर्टी डिग्री हो जाएगा। तो सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि नेगेटिव पॉजिटिव एंगल का यहाँ पर क्या मतलब है, क्योंकि टेंथ क्लास तक आपको नहीं पता था नेगेटिव एंगल्स। दूसरी बात, यहाँ से हम अगर इस तरीके से पूरी रोटेशन ये कंसिडर करें तो यहाँ तक कितना एंगल हुआ, 360 डिग्री का, क्योंकि कंप्लीट रोटेशन जो है 360 के बराबर मानी जाती है। अब यहाँ पर 480 का मतलब क्या हुआ, देखो अगर हम 360 से और आगे बढ़ जाएं, मतलब उसमें और 90 डिग्री का एंगल जोड़ दें उसमें, तो हम यहाँ पर 450, 450 पे आ गए यहाँ पर। और अगर थोड़ा सा और आगे बढ़े, कितना, 30 डिग्रीज, तो यहाँ से ये जो एंगल होगा ये 480 डिग्री का बन जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि 480 डिग्री का एंगल है 360 की कंप्लीट रोटेशन और उसके बाद यहाँ से 120 डिग्री का एंगल। आपको मैं एक बात और बता देता हूँ, क्योंकि ये अगर मैं एंगल देखूं ये 120 है और यहीं पर एक रोटेशन लगने के बाद हम 450 पर आ गए हैं। तो यहाँ से अगर मैं किसी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वैल्यू ऐसे फाइंड करूँ, यानी कि साइन 120 की वैल्यू फाइंड करता हूँ या फिर साइन 480 की वैल्यू फाइंड करता हूँ, तो ये आपस में इक्वल आएगी। क्यों आएगी, कैसे आएगी, वो सब हम डिस्कस करेंगे। अब यहाँ से Cos 150 की वैल्यू नेगेटिव क्यों आ रही है ये भी डिस्कस करेंगे। ये पाई बाई टू जो है ये मैं आपको बता देता हूँ कि ये रेडियन मेजर है। सबसे इंपॉर्टेंट जो मैंने आपसे इन पांचों में सवाल पूछा था वो था कि Cos थीटा जो है एक्स कोऑर्डिनेट होता है, क्या आप ये बात जानते हैं? देखिए ये बात अभी हमें यहाँ से समझनी है। मैंने आपके लिए यहाँ पर एक Unit Circle बनाया है। Unit Circle का मतलब क्या हुआ? Unit Circle का मतलब हुआ कि एक ऐसा सर्कल, एक ऐसा सर्कल जिसकी जिसकी रेडियस वन यूनिट है, जिसकी रेडियस वन यूनिट है, यानी कि यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है ये रेडियस वन यूनिट है, ये सारे डिस्टेंस वन यूनिट होंगे। मैंने एक सर्कल बनाने की कोशिश की है, बिल्कुल एग्जैक्ट सर्कल नजर नहीं आ रहा होगा पर कोई बात नहीं, सर्कल मान के चलेंगे हम इसको। तो यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है इसकी रेडियस वन यूनिट है। तो क्या आप इस एक्स कोऑर्डिनेट पे, एक्स एक्सिस पे इस ए पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स बता सकते हो? अब क्योंकि एक्स कोऑर्डिनेट पे है ये पॉइंट तो वाई कोऑर्डिनेट होगा यहाँ से जीरो, और क्योंकि यहाँ से ओ और ए के बीच की जो दूरी है ये रेडियस के बराबर है, तो इसका मतलब ये होगा वन यूनिट। ठीक है, तो आप यहाँ से ए पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स लिख सकते हो वन जीरो। बी के कोऑर्डिनेट्स भी अगर आप लिखना चाहो तो बी पॉइंट जो है आपका वाई एक्सिस पर आ गया, तो एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ से जीरो और ये जीरो वन। इसी तरीके से आप देख सकते हैं सी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स, सी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स होंगे यहाँ से माइनस वन जीरो और डी पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट्स आने वाले हैं वो आएंगे जीरो माइनस वन। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट डेफिनेशन हमारे पास क्या है, कि जो Cos थीटा और साइन थीटा होता है, मैं आपको बता देता हूं कि इस Unit Circle पर एक्स कोऑर्डिनेट की वैल्यू होती है Cos थीटा और वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू होती है साइन थीटा। आप ये पूछोगे कि कोऑर्डिनेट्स की वैल्यू कैसे, बताता हूं। इसमें एक बात पहले समझना ज़रूरी है कि अगर ये पॉइंट है पी ए बी और अगर मैं ओ ए को ओ पी को ज्वाइन कर लेता हूं और पी से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करता हूं एक्स एक्सिस पर, तो इस तरीके से हुआ क्या, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। अब यहां पर एंगल है हमारे पास थीटा। अब जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि हर एक एंगल कहां से मेजर होगा, हर एक angle positive direction of axis से मेजर होगा, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से। तो यहां से ये एंगल बना आपके पास थीटा। मैं आपको बता देता हूं, अगर ये एंगल थीटा है तो ये जो पॉइंट P है इसका एक्स कोऑर्डिनेट Cos थीटा होगा और वाई कोऑर्डिनेट साइन थीटा होगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। देखिए कैसे हो सकता है ये। तो मैं इस पॉइंट को लेबल कर देता हूं पी क्यू लेबल कर देता हूं मैं। अब आप इसको टेंथ क्लास वाली ट्रिग्नोमेट्री से भी, मतलब ऐसा नहीं है कि जो टेंथ क्लास में हमने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ी वो गलत थी, वो इससे अलग भी नहीं थी, बस वो थोड़ा सा लिमिटेड यूज़ था, यहाँ पे इसका एक्सपेंडेड यूज़ होगा। तो अगर मैं इस पी क्यू ओ ट्रायंगल को अलग से बना लूँ तो आप देख सकते हो कि ओ क्यू डिस्टेंस जो है, मतलब ये, तो आप समझ सकते हैं वो ए के इक्वल होगा, मतलब यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस ए के इक्वल होगा, इस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट ए ही होगा और वाई कोऑर्डिनेट जीरो, ठीक है ना। तो यहाँ से आप ये देख सकते हो ये डिस्टेंस है ए और ये वाला डिस्टेंस वाई एक्सिस वाला ये है बी। तो हम एक काम करते हैं, इस ट्रायंगल की हेल्प से टेंथ क्लास वाली ट्रिग्नोमेट्री लगा के ए और बी की वैल्यूज फाइंड करते हैं। तो अब देखो यहाँ से ये डिस्टेंस आपको पता है ए है, ये डिस्टेंस बी है, ये एंगल हमने थीटा मान लिया है, तो हम ए डिस्टेंस फाइंड कर रहे हैं। तो अगर मैं यहाँ से देखूं O Q by O Q by P O, तो लगाओ टेंथ क्लास वाली ट्रिग्नोमेट्री। ओ क्यू मतलब base by hypotenuse, base by hypotenuse क्या होता है, Cos थीटा। अब क्योंकि मैंने बताया था कि ये Unit Circle है, Unit Circle का मतलब हुआ कि यहाँ पे रेडियस होगी वन, तो ओ पी डिस्टेंस जो है वन है, ठीक है। ओ पी डिस्टेंस अगर वन मैं यहाँ डाल दूं तो सीधा सीधा आ गया O Q equals to cos theta. तो आप देख सकते हैं ओ क्यू जो है वो हमारे पास ए यूनिट्स था, तो आपको ये पता चल गया कि एक्स कोऑर्डिनेट यानी कि ए की वैल्यू आ गई Cos थीटा। इसी तरीके से अगर आप चेक करेंगे तो यहाँ से आपकी वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू आ जाएगी साइन थीटा। तो आपको आगे याद रखना है कि इस Unit Circle पे आप कोई भी वैल्यू यहाँ इस तरीके से फाइंड कर सकते हैं। यहाँ से कुछ ऑब्जर्व कराता हूँ मैं आपको, देखिए क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं।
मैंने आपको बताया कि एक्स कोऑर्डिनेट का मतलब क्या हुआ, एक्स कोऑर्डिनेट का मतलब हुआ Cos थीटा की वैल्यू, और यहाँ से वाई कोऑर्डिनेट का मतलब क्या हुआ, साइन थीटा की वैल्यू। जैसे जैसे थीटा चेंज होता जाएगा वैसे वैसे आपका Cos की वैल्यू और साइन की वैल्यू चेंज होती रहेगी। तो एक काम करते हैं, यहाँ से Cos जीरो डिग्री की वैल्यू फाइंड करते हैं। तो देखो ये थीटा एंगल किसके साथ बना था, एक्स एक्सिस के साथ। तो अगर मैं जीरो डिग्री का एंगल बनाऊं एक्स एक्सिस के साथ तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब होगा खुद एक्स एक्सिस। तो अब Unit Circle पे ये वाला पॉइंट जो है, इस वाला पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, वन, और Cos जीरो की वैल्यू भी क्या होती है, वन होती है। अब देखिए यहां से वाई कोऑर्डिनेट, वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू कितनी है, जीरो, और साइन जीरो की वैल्यू भी कितनी होती है, साइन जीरो की वैल्यू भी होती है, साइन जीरो की वैल्यू होती है जीरो। अब अगर हम बी पॉइंट पर आ जाएं, तो अगर बी पॉइंट तक पहुंचना है हमें, तो यहां पे देखो कितना थीटा इस्तेमाल होगा। बी पॉइंट तक जाने के लिए ये थीटा की मेजरमेंट कितनी रहेगी, यहां से यहां तक 90 डिग्रीज। तो इसका मतलब Cos 90 जो है, मैंने बताया एक्स कोऑर्डिनेट होगा बी पॉइंट का, तो एक्स कोऑर्डिनेट की वैल्यू कितनी है, जीरो, और साइन 90 क्या होगा, साइन 90 होगा पॉइंट बी का वाई कोऑर्डिनेट यानी कि वन। तो क्या Cos 90 की वैल्यू जीरो होती है? बिल्कुल होती है, टेंथ क्लास की स्टैंडर्ड एंगल टेबल से हमें पता है। और साइन 90 की वैल्यू क्या वन होती है? जी हाँ, बिल्कुल साइन 90 की वैल्यू वन होती है। तो अब देखो लास्ट ईयर क्या था, हम सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट तक लिमिटेड थे, मतलब हमारे पास जो एंगल की थीटा की मिनिमम वैल्यू होती थी वो होती थी जीरो और जो मैक्सिमम वैल्यू होती थी 90। लेकिन अब हमारे पास एंगल की बड़ी वैल्यूज आ गई हैं, सिर्फ हम 360 तक नहीं जाएंगे, अब तो हम और आगे जा रहे हैं और नेगेटिव डायरेक्शन में भी जा रहे हैं। तो अब देखो अगर एंगल 90 डिग्री से ज़्यादा का बना लें, Anti-clockwise डायरेक्शन में ऐसे मेजर करते हुए 90 डिग्री से ज़्यादा का एंगल बन जाए, मतलब मान लो मैंने 120 डिग्री का एंगल बना लिया, तो आपके पास ये जो पॉइंट आया, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स होंगे Cos 120 और साइन 120। यहाँ से Cos 120 और साइन 120 वैल्यू आ जाएगी। Cos 120 और साइन 120 की वैल्यू क्या आती है वो कैसे फाइंड करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक चीज ऑब्जर्व करते हैं कि Cos 120 जो है, क्योंकि x कोऑर्डिनेट है वो, तो Cos 120 की वैल्यू सिर्फ आप इतना बताओ कि वो पॉजिटिव होगी या नेगेटिव। यहाँ पे क्योंकि ये x कोऑर्डिनेट है और y एक्सिस के लेफ्ट में x कोऑर्डिनेट की वैल्यू जो है वो नेगेटिव आने वाली है, तो cos theta, cos 120 is negative. एक बार साइन 120 की वैल्यू चेक करते हैं, मतलब सिर्फ ये चेक करते हैं कि वो पॉजिटिव होगी या नेगेटिव होगी। अब देखिए साइन 120 का मतलब हो गया y कोऑर्डिनेट, लेकिन x एक्सिस के ऊपर y कोऑर्डिनेट की वैल्यू क्या आने वाली है, पॉजिटिव। तो Cos 120 की जो वैल्यू है, cos 120 is positive, ठीक है। तो आप इसी के बेसिस पे क्या कर सकते हैं, यहां से सभी की वैल्यूज फाइंड कर सकते हैं। अब एक बात देखते हैं, Cos आ गया नेगेटिव, साइन आ गया पॉजिटिव, तो इसके हिसाब से हम tan थीटा समझ सकते हैं, tan 120।
टेन वन ट्वेंटी, जब ये टेन क्या होता है, sine one twenty by cos one twenty, positive by negative, यानी कि यहाँ से क्या आने वाला है, ये साइन वन ट्वेंटी की वैल्यू भी आने वाली है नेगेटिव। साइन 120 से हम कोसेक 120 की वैल्यू समझते हैं, वो पॉजिटिव होगी या नेगेटिव। अब साइन पॉजिटिव है, पॉजिटिव वैल्यू का रेसिप्रोकल लेंगे तो वो भी एक पॉजिटिव वैल्यू आएगी, तो कोसेक 120 जो है वो होगा पॉजिटिव। इसके बाद देखिए सेक 120 सोचते हैं कि ये पॉजिटिव होगा या नेगेटिव, तो Cos की वैल्यू क्या थी, Cos 120 की वैल्यू थी नेगेटिव, Cos का रेसिप्रोकल होता है सेक थीटा, तो यहाँ से नेगेटिव वैल्यू का रेसिप्रोकल भी नेगेटिव होगा, तो सेक 120 की वैल्यू आएगी नेगेटिव। लास्ट बचा है यहाँ से कोट 120, तो कोट 120 हमारे पास क्या आने वाला है, टेन अगर नेगेटिव था तो टेन का रेसिप्रोकल कोट, कोट भी क्या होगा यहाँ से नेगेटिव। तो क्या आप ऐसे बार बार यहाँ से फाइंड करके देखोगे, क्या आप बार बार देखोगे कि एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट क्या आने वाला है, पॉजिटिव या नेगेटिव? तो देखिए यहाँ से हमारे पास एक ट्रिक है। ट्रिक क्या है, एक छोटी सी राइम बनाई हुई है। यहाँ से Add Sugar To Coffee, या फिर कुछ स्टूडेंट्स इसको ऐसे भी याद रखते हैं या टीचर्स ऐसे भी पढ़ाते हैं, After School To College. तो मैं बताता हूँ यहाँ पर इसका क्या करना है हमें, Add Sugar To Coffee का करना क्या है। सिर्फ आपको ये इनिशियल लेटर देखना है, ए, ये एस, ये टी और ये सी। मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर ये जो ए है, capital A, it stands for all. अब ऑल का मतलब क्या है, all positive, all trigonometric ratios are positive. और ये बात तो आप जानते हैं कि अगर एंगल की वैल्यू 0 और 90 के बीच में है तो आपके सारे सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पॉजिटिव होते हैं। यहाँ पर शुगर, शुगर में एस का मतलब है यहाँ से साइन, तो आप यहाँ से याद रखना कि साइन पॉजिटिव होगा। अब साइन पॉजिटिव है तो उसका रेसिप्रोकल यानी कि साथ में फ्री कोसेक, कोसेक भी पॉजिटिव होगा, एक के साथ एक free, sine positive cosec positive, इन दोनों को छोड़कर बाकी सभी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज सेकंड क्वाड्रेंट में होंगे नेगेटिव। यहां से आ गए अब हम थर्ड क्वाड्रेंट में। थर्ड क्वाड्रेंट में टू आया, add sugar to coffee T, T का मतलब यहां पर हो गया टेन, तो याद रखना यहां से टेन थीटा जो है पॉजिटिव होगा और टेन के साथ एक के साथ एक फ्री ऑफर चल रहा है ना, तो कॉट भी पॉजिटिव होगा। इन दो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को छोड़कर बाकी चार हो जाएंगे नेगेटिव। यहां पर ये जो सी है, ये सी का मतलब है Cos, Cos, तो यहां से याद रखना कि Cos थीटा पॉजिटिव होगा आपका फोर्थ क्वाड्रेंट में, और Cos के साथ फ्री क्या है यहां से सेक थीटा, तो यहां से सेक थीटा की वैल्यू भी पॉजिटिव आने वाली है। इन दो को छोड़कर बाकी सभी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्या हो जाने वाले हैं, यहां से वो हो जाएंगे नेगेटिव।
इसी के साथ ही Trigonometric Functions का बेसिक कॉन्सेप्ट यहाँ से खत्म हो रहा है। जो आने वाली वीडियो में मैं आपको एक्सरसाइज NCERT की 3.2 सोल्व कराऊंगा, साथ में एक वीडियो मैं सेपरेट जरूर बनाऊंगा इसमें, जिसमें कि मैं आपको ग्राफ्स और ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के ग्राफ्स और ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के डोमेन एंड रेंज डिटेल में बताऊंगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको आगे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। जल्दी आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा। Till then bye, take care.